Hello students, uh, welcome to IFAS. So as you can see, uh, we are going to talk about a better way to study and question mark is there क्योंकि मैं खुद जानना चाहता हूँ कि पढ़ने का बेहतर तरीका क्या हो सकता है। ठीक है, फर्स्ट थिंग इज, अगर आप जिस भी तरीके से पढ़ रहे हो आपको लगता है कि आप सेटिस्फाइड हो, आपको लगता है कि सारी चीज़ें ठीक चल रही हैं, then that is the best way. आप कब उठते हो, कब सोते हो, क्या पैटर्न फॉलो करते हो पढ़ने के लिए, अगर आप संतुष्ट हो that is the best way. ठीक है, तो आप सबका सुनो, मैं बोल रहा हूँ मेरा भी सुन लो, ठीक है, पर फॉलो वही करो जो आप कर रहे हो, जिस हिसाब से आप पढ़ रहे हो, सारी चीज़ें ठीक चल रही हैं। ठीक है, अगर आपको कहीं ना कहीं लगता है कि नहीं इससे भी अच्छा तरीका हो सकता है, there can be some better way which we can follow, right. तो उसके लिए मैं आपको बताता हूँ कि मैं फॉलो क्या करता हूँ, ठीक है, और आप अपने हिसाब से बता सकते हो कि ये बेहतर तरीका हो सकता है या नहीं, ठीक है, maybe it may not work, ठीक है, ज़रूरी नहीं कि आपके लिए वो वर्क करे, ठीक है, बट मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको लगता है कि नहीं पढ़ने में जब आप बैठते हो तो मन नहीं लगता है, then what you can do is start with the question practice. सबसे पहली चीज़ है, जब हम बैठते हैं तुरंत हमारा मन नहीं लगता है, ठीक है, तो आप क्या करिए, क्वेश्चन प्रैक्टिस से शुरू करिए। एंड क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए सबसे बेस्ट चीज़ क्या हो सकती है, आप जिस भी एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हो उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ले लीजिए, उनका प्रिपरेशन, उनका आप क्या करिए, प्रैक्टिस करिए पहले, ठीक है। कुछ पाँच दस पंद्रह मिनट क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के बाद जब एक फ्लो बन जाता है, एक इंटरेस्ट क्रिएट हो जाता है, देन आप अपना जो रेगुलर स्टडी है उसको करिए। रेगुलर स्टडी करने के बाद जब आप खत्म कर रहे हो, देन अगेन कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए। लास्ट में अगर नहीं भी करते हो, I think that is okay, पर शुरुआत हमेशा क्वेश्चन प्रैक्टिस से करिए, okay. Then see it whether it works और नॉट, ओके। तो this is all about this video. अगर आपको लगता है कि ये वर्क करेगा या आपने पहले ट्राई किया तो आप बता सकते हो कमेंट करके। एंड आपको कहीं से भी ये वीडियो हेल्पफुल लगता है then do like it, and if you like it then share it also, and be there with us. Thank you, take care and bye bye.